Hello friends, welcome to my channel. आज हम चौंतीस साइज़ के 4 Tucks blouse की कटिंग करेंगे। तो हमारे ब्लाउज का कपड़ा है और ये मैंने अस्सी सेंटीमीटर अस्तर लिया है। तो देखिए पहले हम अस्तर पर ड्राइंग करेंगे। तो अस्तर को इस तरीके से बिछा लेना है। वन साइड से हमें बैक पार्ट की ड्राइंग करनी है। तो पहले हम ब्लाउज की लंबाई लेंगे। ब्लाउज की लंबाई ये तेरह, उसमें एक इंच मिलाएंगे चौदह। चौदह इंच पर हम इस तरीके से निशान ले लेंगे। शोल्डर लेंगे हम पाँच इंच, आर्मोल लेंगे हम पाँच इंच, चेस्ट हमारा चौंतीस का चौथा भाग होता है साढ़े आठ, कमर हमारी तीस का चौथा भाग होता है साढ़े सात और एक इंच हम Tucks का लेंगे। अब इन दोनों को हम इस तरीके से मिला लेंगे। अब देखिए मार्जिन ले रही है, मार्जिन में यहाँ से डेढ़ इंच ले रही है, आप चाहे तो दो इंच भी ले सकते हैं। इसको भी हम इस तरीके से मिला लेंगे। अब देखिए यहाँ से मार्मोल का शेप दे देंगे इस तरीके से। ये हमारी बैक पार्ट की ड्राइंग हो गई है, इसे हम कट कर लेते हैं। अब देखिए हम फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे। इस तरीके से अस्तर को रख लेंगे। ये हमारा ओपन साइड है। यहाँ से हुक्काई का हम मार्जिन लेंगे आधे इंच का। हुक्काई के मार्जिन को छोड़कर हमें बैक पार्ट रख लेना है इस तरीके से और सेम ड्रॉ कर लेना है। अब देखिए आर्मोल को हम आधा इंच अंदर की तरफ डाउन कर लेंगे इस तरीके से। गले की चौड़ाई है हमारी वो है सवा दो इंच और गले की लंबाई है वो रखी है मैंने छः इंच। इस तरीके से बॉक्स बना लेंगे, उसमें राउंड शेप दे देंगे। बेल्ट का निशान लगाएंगे दो इंच पर। एक सीधी लकीर ड्रॉ करेंगे हम इस तरीके से। पौना इंच का मार्जिन लेकर हमें इस तरीके से बेल्ट का शेप देना है। आप वीडियो में देख सकते हैं। अब दोनों तरफ हमारे आधा आधा इंच सिलाई में जाएगा, इसलिए नीचे से हम एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन बढ़ा देंगे। अब हम Tucks का निशान लगाएंगे, यहाँ से साढ़े तीन इंच पे लगाएंगे और उसकी लंबाई ढाई इंच रखेंगे। अब इसका हम बी सेंटर से इस तरीके से निशान लगा लेंगे और उसकी लंबाई हम ढाई इंच रखेंगे। एक सर्कल तैयार कर लेंगे इस तरीके से और इसको साइड में और इसको आर्मोल में मिला लेंगे। तो ये हमारे Tucks के निशान लग चुके हैं। अब इसे हम कट कर लेते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है और आप लोग कहाँ कहाँ से मेरी वीडियो देख रहे हैं तो मुझे भी पता चले। ये देखिए इस तरीके से हम यहाँ से इसे भी कट कर लेते हैं। तो ये बेल्ट को मैं बाद में कट करूँगी। अब हम स्लीव्स की कटिंग कर लेते हैं। तो ये हमारे बच्चों का कपड़ा है, इसे इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। स्लीव्स की जो चौड़ाई है वो रखनी है हमें आठ इंच और स्लीव्स की लंबाई है हमारी साढ़े चार साढ़े चार इंच पर हम इस तरीके से निशान लगा लेंगे और एक सीधी लकीर कर लेंगे। अब देखिए ये हमारा ओपन साइड है, यहाँ से हमें ढाई इंच पे निशान लगाना है, डेढ़ इंच सीधी लकीर करनी है और यहाँ से स्लीव्स का शेप देना है। आपकी बाजू की जो भी फिटिंग हो उसमें डेढ़ इंच मार्जिन का प्लस करके निशान लगा लेना है और उसको इधर मिला देना है। ये हमारी ड्राइंग हो गई, इसे हम कट कर लेते हैं।
बीच सेंटर में हम छोटा सा कट लगा लेंगे। अब स्लीव्स को ओपन कर लेना है। एक इंच का मार्जिन छोड़कर फिर से फोल्ड कर लेना है और दूसरा शेप दे देना है। अब इस शेप को हम कट कर लेते हैं। ये हमारे फ्रंट में आएगा। तो ये देखिए हमारी स्लीव्स कट चुकी है। सारे पार्ट्स हमारे कट चुके हैं। सारे पार्ट्स को हमें blouse के कपड़े पर रखकर कटिंग कर लेना है और सिलाई करके अटैच कर लेना है। तो ये देखिए मैंने सारे इस तरीके से सिलाई करके अटैच कर लिए हैं। अब दोनों पार्ट को हम इस तरीके से रख लेंगे और हम जो बेल्ट का निशान लगाया था उस शेप को हम कट कर लेंगे। अब देखिए हम दोनों Tucks के जो हमारे निशान हैं उन निशानों को हम इस तरीके से डार्क कर लेंगे। दूसरा पार्ट इसके ऊपर इस तरीके से रखना है हमें और उसे हल्के हाथों से दबाना है। अब उस निशान को हम डार्क कर लेते हैं। अब देखिए हम Tucks लेंगे, पहले हम नीचे का Tucks लेंगे। आधा इंच का मार्जिन लेकर हमें Tucks लेना है। तो पहले हम नीचे का Tucks लेते हैं और आधा इंच का मार्जिन लेकर हमें तिरछे में Tucks लेना है। बाकी सारे Tucks हमें तीन पॉइंट मार्जिन जितना लेना है, जितना हमारे इंची टेप में शुरुआत के तीन पॉइंट होते हैं इतना ही मार्जिन हमें लेकर बाकी सारे Tucks लेने हैं। तो ये देखिए हमारे सारे Tucks कर लिए सिलाई हमने। ये देखिए कितना परफेक्ट पफ आया है। अब हम इसकी बेल्ट को अटैच करेंगे। तो इसे इस तरीके से रखना है ऊपर की तरफ से और आधे इंच का मार्जिन लेकर सीधी सिलाई करनी है। अब इसे पलट लेंगे। पलटने के बाद बेल्ट की किनारी पर भी हम एक सिलाई करेंगे। एक्स्ट्रा बेल्ट के कपड़े को हम यहाँ से कट कर लेते हैं। इसी तरीके से दूसरा पार्ट भी तैयार कर लेना है। तो ये देखिए दोनों पार्ट तैयार हो गए हैं। अब हम हुकाई की पट्टी लगाएंगे। तो तीन इंच की पट्टी लेंगे, उसे नीचे की तरफ से रखेंगे। आधे इंच का मार्जिन लेकर हमें सीधी सिलाई करनी है। डेढ़ इंच की पट्टी लेंगे, इसे ऊपर की तरफ से रखेंगे और आधा इंच का मार्जिन लेकर सीधी सिलाई करेंगे। अब इस पट्टी को पलट लेंगे। पलटने के बाद पट्टी की किनारी पर सीधी सिलाई करेंगे। इस वाली पट्टी को हमने जहाँ तक सिलाई करी थी वहाँ तक ही सिर्फ फोल्ड करना है इस तरीके से और सीधी सिलाई कर लेनी है।
इस वाली पट्टी को देखिए हम पूरा अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे और किनारे पे सीधी सिलाई कर लेंगे। एक्स्ट्रा पट्टी को हम कट कर लेंगे। अब हम कमर पट्टी लगाएंगे। डेढ़ इंच की पट्टी लेंगे, इसे ऊपर की तरफ से रखकर आधा इंच का मार्जिन लेकर सीधी सिलाई कर लेंगे। तो दोनों पार्ट में हमें कमर पट्टी लगा लेनी है। जिस तरीके से हुक की पट्टी लगाते हैं उसी तरीके से कमर पट्टी लगा लेनी है। अब देखिए हम गले पर पाइपिंग लगाएंगे तो इस तरीके से और एक पट्टी लेनी है, उसे डबल फोल्ड करना है और गले पर रखकर एक पैर की सिलाई करनी है। अब देखिए इसे हल्का सा अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद इसकी किनारी पर सिलाई करेंगे। अगर आपको पाइपिंग नहीं आती तो पाइपिंग की वीडियो मैं एंड स्क्रीन पर लगा दूंगी, उस वीडियो को देखकर आप पाइपिंग बनाना सीख सकते हैं। तो ये देखिए कितनी फिनिशिंग से हमारे गले में पाइपिंग लगी है। इसी तरीके से दूसरे गले पर भी मैंने पाइपिंग लगा ली है। तो ये देखिए हमारे फ्रंट पार्ट कितनी फिनिशिंग से तैयार हुआ है, आप देख सकते हैं। अब हम बैक पार्ट तैयार करेंगे। तो देखिए ढाई इंच पर हम गले का निशान लगा लेंगे। गले की लंबाई मैंने रखी है दस इंच। इस तरीके से एक बॉक्स बना लेंगे हम। मैं इसमें मटका गला बना रही हूँ, आप चाहे तो कोई भी गला बना सकते हैं। इस तरीके से मटका शेप का गला बना लेंगे हम। अब देखिए इसे पलट लेंगे। अब हल्का हाथों से दबाएंगे जिससे निशान छप जाए और उस निशान को हम डार्क कर लेते हैं। यहाँ पर हम डोरी का निशान लगा लेते हैं। ब्लाउज के कपड़े को सीधा रखना है, उसके ऊपर अस्तर को रख लेंगे हम। नीचे की तरफ से पहले आधा इंच का मार्जिन लेकर सीधी सिलाई करेंगे। अब देखिए जो हमने गला बनाया था उस गले पर हम सिलाई कर लेंगे। बीच में हम डोरी को रख लेंगे यहाँ पर। आप चाहे तो गला बनने के बाद भी डोरी लगा सकते हैं। अब हम गले को कट कर लेंगे। सिलाई की थोड़ी दूरी से हमें गले को कट कर लेना है। अब हम गले में छोटे-छोटे कट लगा लेंगे इस तरीके से। अब इसे पलट लेते हैं। पलटने के बाद गले की किनारी पर हम सिलाई करेंगे।
ये देखिए हमारे गले पे सिलाई हो गई। अब नीचे की तरफ भी हम किनारे पे सीधी सिलाई कर लेंगे। अस्तर को सिलाई करके अटैच कर लेना है और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। तो ये देखिए हमारा कितने फिनिशिंग से गला बना है, आप देख सकते हैं। अब हम Tucks का निशान लगाएंगे। बीच सेंटर में इस तरीके से निशान लगाना है। इसको इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। साढ़े तीन इंच लंबा हमें Tucks लेना है। इसकी चौड़ाई हमें ढाई इंच का Tucks लेंगे हम। इसी तरीके से दूसरा Tucks भी ले लेना है। ये देखिए कितनी फिनिशिंग से हमारा बैक पार्ट तैयार हो चुका है। हम शोल्डर जॉइंट करेंगे। दोनों पार्ट को इसके ऊपर इस तरीके से रख लेना है। आधा इंच का मार्जिन लेकर हमें सीधी सिलाई करनी है। इसी तरीके से दूसरे शोल्डर पर भी हम सिलाई कर लेंगे। अब देखिए इसे पलट लेंगे। पलटने के बाद शोल्डर की किनारी पर हम सिलाई करेंगे। तो ये देखिए दोनों शोल्डर हमारे ज्वाइंट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। अब दोनों साइड हमें स्लीव्स को सिलाई करके अटैच कर लेना है। ब्लाउज को फिटिंग कर लेना है। फिटिंग के बाद हम फाइनल लुक देखेंगे। तो ये देखिए हमारे ब्लाउज का फाइनल लुक। आई होप आपको सब समझ में आया होगा। अगर कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। Thank you watching my video.